जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा हेतु प्रैक्टिस सेट अपना यहाँ पर लेकर आए हैं। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें। हिंदी भाषा का ये आपका प्रैक्टिस सेट है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए ये वीडियो। तो आपको आखिरी में बताना है कि कितने क्वेश्चन आपसे यहाँ पर सही बने हैं। तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें जिन्होंने अभी तक नहीं किया है। इसी तरह के प्रैक्टिस सेट आपके लिए इस चैनल पर करवाए जाते हैं। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर कि आलसियों का कोड़ा तथा राजा भोज का सपना किसकी रचना है। ये रचना बताना है आपके लिए, ये रचना किसकी है। तो आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर। आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा सही आंसर। शिव प्रसाद सितारे हिंद, राजा लक्ष्मण सिंह, सदल मिश्र या लल्लू लाल। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, फर्स्ट क्वेश्चन है और शिव प्रसाद सितारे हिंद विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, शेखर एक जीवनी किस विधा की रचना है। तो बताइए, आत्मकथा, संस्मरण, जीवनी या उपन्यास। तो शेखर एक जीवनी किस विधा की रचना है। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा, आपका सही आंसर है उपन्यास, आपका सही आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा है, एक कंठ विस्पाही काव्य नाटक किसकी है। तो एक काव्य नाटक किसकी है ये आपके लिए बताना है। एक कंठ विस्पाही नरेश मेहता, नरेंद्र शर्मा, दुष्यंत कुमार या धर्मवीर भारती। तो क्वेश्चन नंबर तीन का आपका राइट आंसर है दुष्यंत कुमार, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार पूछा है, सुदामा पांडे धूमिल का प्रथम काव्य संग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है। तो काव्य संग्रह पूछा है सुदामा पांडे धूमिल जी का प्रथम। सड़क संसद से सड़क तक, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र, बांसुरी जल गई या कल सुनना मुझे। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है चार का विकल्प नंबर एक, संसद से सड़क तक, ये धूमिल जी का प्रथम काव्य संग्रह है, संसद से सड़क तक। क्वेश्चन नंबर पाँच आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित कवियों में से कौन साठोत्तरी एवं समकालीन कवि नहीं है। क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है, क्या होगा पाँच का राइट आंसर। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो साठोत्तरी एवं समकालीन कवि नहीं है, तो पांच का आपका सही आंसर है गोपाल सह नेपाली। गोपाल सह नेपाली ये जो है साठोत्तरी या समकालीन कवि नहीं है। क्वेश्चन नंबर छह पूछा है, पृथ्वीराज रासो हिंदी साहित्य की किस काल में लिखा गया है। तो कौन से काल में ये लिखा गया है ये आपके लिए बताने, आदिकाल, रीतिकाल, भक्तिकाल या आधुनिक काल। तो क्वेश्चन नंबर छः का आपका जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर एक, यानी कि आदिकाल में पृथ्वीराज रासो जो है लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर सात आपसे यहाँ पर पूछा है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी है, चारण काल, वीर काल, आदिकाल या बीज वपन काल। किसने? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने। तो द्विवेदी जी ने जो संज्ञा दी है वह क्या दी है, तो आपका सात का राइट आंसर है बीज वपन काल। बीज वपन काल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? अब्दुल राही या अबुल हसन, सुदर्शन, शिव प्रसाद। तो अमीर खुसरो जो हैं, खुसरो जी हैं, इनका जो वास्तविक नाम क्या था? तो आठ का राइट आंसर है अबुल हसन। अबुल हसन आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नौ पूछा है, परमाल रासो किसके द्वारा रचित है? नल्ल सिंह, चंदबरदाई, नरपति नाल्य या जगनिक? तो परमाल रासो किसके द्वारा रचित है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है जगनिक। विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस पूछा है, आदिकाल में पहेलियां लिखने वाले कवि थे। आदिकाल में पहेलियां किस कवि ने लिखी हैं? जगनिक ने, सरहपा ने, खुसरो ने या गोरखनाथ ने? तो क्वेश्चन नंबर दस का आपका जो सही आंसर है, दस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर आपका बी यानी कि खुसरो आपका राइट आंसर है। खुसरो आदिकाल में जो है पहेलियां लिखने वाले कवि थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या पूछा है, सूरदास के गुरु कौन थे? तो सूरदास के गुरु पूछा है आपसे यहाँ पर, रामानंद, वल्लभाचार्य या रामदास या विट्ठलनाथ। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का वल्लभाचार्य आपका यहाँ पर सही आंसर है। सूरदास के गुरु थे, कौन थे? गुरु थे, तो वल्लभाचार्य आपके लिए याद रखना है, वल्लभाचार्य गुरु थे। ये विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर बारह आपसे यहाँ पर पूछा गया है, इनमें से कौन भक्तिकालीन कवि नहीं है? भक्तिकालीन कवि नहीं पूछा है आपसे, बिहारी, कबीरदास, सूरदास या तुलसीदास। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है बारह का विकल्प नंबर एक यानी कि बिहारी। बिहारी ये जो है भक्तिकालीन कवि नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह पूछा है, कबीर की भक्ति का स्वरूप क्या है? यानी कि सगुण या वैष्णव मतवादी, सूफी मतवादी या निर्गुण। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर बताना है, कबीर की भक्ति का स्वरूप क्या है? तो तेरह का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि निर्गुण आपका यहाँ पर सही आंसर है। तेरह का डी यानी कि निर्गुण जिन्होंने यहाँ पर बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। पद्मावत महाकाव्य कौन सी भाषा में लिखा है? राजस्थानी में, ब्रज में, अवधी में या खड़ी बोली में? पद्मावत ये क्या है? महाकाव्य है और किस भाषा में लिखा गया है ये आपके लिए बताना है। तो चौदह का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर आपका बी यानी कि अवधि आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है? दुल्हन गावहु मंगलाचार हमारे घर आए राजा राम भरत। तो ये देखिए यहाँ पर है कि दुल्हन गावहु मंगलाचार हमारे घर आए राजा राम भरतार, ये पंक्ति किसकी है? तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास या रैदास? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर है कि ये जो पंक्ति है ये पंक्ति है कबीरदास जी की। किसकी? कबीरदास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह आपसे पूछा है, निम्न में रीतिकाल का कवि कौन है?
जयशंकर प्रसाद, बिहारी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या सुमित्रा नंदन पंत। रीतिकाल का कवि पूछा है आपसे यहाँ पर, तो 16 का राइट आंसर होगा कि रीतिकाल के जो कवि हैं वह हैं बिहारी। कौन है? बिहारी, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 17 पूछा, वैदेही वनवास किसकी रचना है? अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध, रामधारी सिंह दिनकर, मैथिली शरण गुप्त या श्रीधर पाठक। तो क्वेश्चन नंबर 17 का जो सही आंसर है वैदेही वनवास किसकी रचना है, तो 17 का राइट आंसर है अयोध्या से उपाध्याय हरिऔध। हरिऔध आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर 1। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, अति सूदो स्नेह को मार्ग है किसकी पंक्ति है? आलम, ठाकुर, बोधा या घनानंद। तो क्वेश्चन नंबर 18 पूछा है आपका, अति सूधो स्नेह को मार्ग है किसकी पंक्ति है, तो 18 का राइट आंसर है आपका यहाँ पर घनानंद सही आंसर होगा। घनानंद जिन्होंने बताया विकल्प नंबर डी उनका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 19 पूछा है उर्वशी किसकी रचना है, तो उर्वशी बताना है ये आपके लिए राम वृक्ष बेनीपुरी, सिया राम शरण या रामधारी सिंह दिनकर या अज्ञेय। तो क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर होगा आपका कि उर्वशी किसकी रचना है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 19 का आपका यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर आपका राइट आंसर होगा। दिनकर की ये जो है रचना है, तो विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 20 पूछा है होरी किस उपन्यास का पात्र है? गबन, रंगभूमि, कर्मभूमि या गोदान। तो क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर बताना है जो होरी है, होरी ये क्या है, पात्र हैं, कौन से उपन्यास के पात्र हैं, तो 20 का राइट आंसर है आपका गोदान। गोदान आपका यहाँ पर सही आंसर है। गोदान जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर 21 पूछा है निम्न में से सही जोड़ी चुनिए। सही जोड़ी चुनना है आपके लिए यहाँ पर जयशंकर प्रसाद यामा, नासिरा शर्मा त्राहट या महादेवी वर्मा यताती या सुमित्रा नंदन पंत चिदम्बरा। तो यहाँ पर सही जोड़ी में आपका यहाँ पर सही जोड़ी चुनना है तो आपका इक्कीस का विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। सुमित्रा नंदन पंत चिदम्बरा ये इनकी जो है रचना है, तो विकल्प नंबर डी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बाईस पूछा है, क्या पूछा है तो देख लेते हैं, टीकरे की मांगनी उपन्यास किसने लिखा है? मृदुला गर्ग ने या सुधा अरोड़ा ने, नासिरा शर्मा ने या सूर्यबाला ने? तो क्वेश्चन नंबर 22 का 22 का राइट आंसर बताना है, तो 22 का आपका जो सही आंसर है वह है नासिरा शर्मा। नासिरा शर्मा आपका 22 का राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। क्वेश्चन नंबर 23 क्या पूछा है, रहन पर रघु किस लेखक का उपन्यास है? तो ये आपके लिए सबसे पहले ये याद रखना है कि ये उपन्यास, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेहन पर रघु किस विधा की रचना है, तो ये उपन्यास है। और काशीनाथ से हैं या मैत्री पुष्पा, गोविंद सिंह मिश्र या दूधनाथ से, तो इसके लेखक बताना है, तो तेईस का राइट आंसर है आपका काशीनाथ से हैं। काशीनाथ से हैं आपका यहाँ पर सही आंसर है। भोर का तारा एकांकी के लेखक कौन है? तो भोर का तारा एकांकी है और इसके जो लेखक हैं उपेंद्र नाथ अश्क हैं, धर्मवीर भारती हैं, जगदीश चंद्र माथुर हैं या मोहन राकेश हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर जगदीश चंद्र माथुर। जगदीश चंद्र माथुर आपका यहाँ पर राइट आंसर, भोर का तारा एकांकी के लेखक जगदीश चंद्र माथुर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, आचरण की सभ्यता किसका निबंध है? आचरण की सभ्यता ये निबंध है महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, सरदार पूर्ण सिंह या पद्म सिंह। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का सही आंसर बताइए, पच्चीस का राइट आंसर क्या होगा? तो 25 का सही आंसर है सरदार पूर्ण सिंह। सरदार पूर्ण सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 26 की ओर बढ़ते हैं कि किसी ऐतिहासिक, पौराणिक या आकस्मिक घटना वर्णन खालिस्तान निबंध कहलाता है, भावात्मक, वर्णनात्मक, विचारात्मक या विवरणात्मक। तो क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर बताना है। तो 26 का सही आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो 26 का राइट आंसर है ये जो कहलाता है विवरणात्मक, यानी कि विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर राइट आंसर है 26 का। क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं कि अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? महादेवी वर्मा, अयोध्या सिंह उपाध्याय, सिया रामशरण गुप्त या सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सरल क्वेश्चन है, सभी के लिए इसका आंसर मालूम होगा। तो अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? तो 27 का एक राइट आंसर है महादेवी वर्मा। क्वेश्चन नंबर 28 क्या पूछा है यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है कि आनंद कादम्बिनी का संपादक कौन था? संपादक पूछे तो संपादक में आपके बाल कृष्ण भट्ट थे, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन थे, भारतेंदु हरिश्चंद्र थे, प्रताप नारायण मिश्र थे। तो क्वेश्चन नंबर 28 का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर आनंद कादम्बिनी के संपादक पूछा है तो संपादक में थे बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उनतीस पूछा है, इस महाकाव्य में सोलह खाली स्थान हैं, रिक्त स्थान भरने के लिए उचित शब्द चुनिए। तो इस महाकाव्य में सोलह क्या है? सर्ग हैं या स्वर्ग हैं, सर्व हैं या सर्व हैं? तो ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस का सही आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर है कि इस महाकाव्य में सोलह सर्ग हैं, रिक्त स्थान पर ये सर्ग आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? क्वेश्चन नंबर तीस पूछा है, आधुनिक हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे कहा जाता है? अमीर खुसरो, गंग कवि, भारतेंदु या जयशंकर प्रसाद। तो आधुनिक हिंदी गद्य का जो जन्मदाता कहा जाता है वह किसको कहा जाता है? तो तीस का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर राइट आंसर है, यानी कि भारतेंदु। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर इकतीस पूछा, सही विकल्प चुनना है यहाँ पर। तो महाकाव्य और खंडकाव्य में समान लक्षण है, तो भाषा शैली उपस्थापन या उद्देश्य उपस्थापन या कथोपकथन उपस्थापन या कथानक उपस्थापन। तो आपके यहाँ पर सही आंसर है महाकाव्य और खंडकाव्य में समान लक्षण चुनना है, तो इकतीस का डी राइट आंसर है, कथानक उपस्थापन आपका सही आंसर है। काव्य की कितने गुण होती हैं? नौ, सात, चार, तीन, ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, बत्तीस का सही आंसर यहाँ पर बताइए, काव्य की कितने गुण होती हैं? तो बत्तीस का राइट आंसर है आपका डी, यानी कि तीन गुण होती हैं। काव्य की कितने गुण होते हैं? तीन गुण होते हैं। तो विकल्प नंबर डी राइट आंसर है बत्तीस का डी राइट आंसर बिल्कुल सही। पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया?
सदल मिश्र ने या लल्लू लाल या श्रद्धाराम फुल्लौरी या राजा राम मोहन राय। तो पंजाब में हिंदी का जो प्रचार किया है वह किसने किया है? तो तैतीस का राइट आंसर है श्रद्धाराम फुल्लौरी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका चौंतीस यहाँ पर पूछा है, अज्ञेय जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? अज्ञेय जी को भग्न दूत पर, हरी घास पर क्षण भर क्षण भर या इत्तलम या कितनी नाव में कितनी बार। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस है और ये आपका महत्वपूर्ण है क्योंकि ये आपका इनको जो है क्या मिला था, ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, तो वह कृति बताना है आपके लिए। तो आपका यहाँ पर चौंतीस का सही आंसर है विकल्प नंबर डी, कितनी नाव में कितनी बार, ये जो है आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या पूछा है, प्रगतिशील लेखक संघ का पहला अधिवेशन किस वर्ष में हुआ था? उन्नीस सौ अड़तीस में, सन उन्नीस सौ छत्तीस में, उन्नीस सौ चौवन में और उन्नीस सौ तैंतालीस में। तो प्रगतिशील लेखक संघ का जो पहला अधिवेशन हुआ था वह कब हुआ था? तो पैंतीस का राइट आंसर उन्नीस सौ छत्तीस में। कब हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस, याद रखिए, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका पैंतीस का बी राइट आंसर है उन्नीस सौ छत्तीस, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर छत्तीस पूछा है, अंचल अंचल किस साहित्यकार का उपनाम है? बालकृष्ण शर्मा या बद्रीनाथ भट्ट या हरिवंश राय या रामेश्वर शुक्ल। तो आपके लिए यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा रामेश्वर शुक्ल अंचल। रामेश्वर शुक्ल अंचल, इनका जो है पूरा नाम इस प्रकार लिखते हैं। तो अंचल के साहित्यकार का उपनाम है रामेश्वर शुक्ल जी का। क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपसे यहाँ पर क्या पूछा है, तो सैंतीस देख लेते हैं। सैंतीस का राइट आंसर है, किस काव्य के लिए कहा गया है कि कथा ऐतिहासिक या लोक प्रसिद्धि प्रसिद्ध होती है? तो किस काव्य के लिए कहा गया है कि कथा ऐतिहासिक या लोक प्रसिद्ध होती है? महाकाव्य, अश्रुत काव्य, मुक्तक काव्य, अश्रुत काव्य। तो यहाँ पर आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है और सैंतीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक, यानी कि महाकाव्य के लिए। महाकाव्य के लिए ये कहा गया है कि काव्य कथा ऐतिहासिक या लोक प्रसिद्ध होती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या पूछा है, लाल कवि की प्रसिद्ध रचना छत्र प्रकाश किस भाषा में है? तो जो छत्र प्रकाश है, छत्र प्रकाश है जो ये किस भाषा में है ये आपके लिए बताना, मैथिली, बुंदेली, अवधी या बघेली। ये आपके यहाँ पर चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर है अड़तीस, अड़तीस का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा ये आपके लिए बताना है। तो अड़तीस का सी यानी कि बुंदेली आपका यहाँ पर सही आंसर है। प्रेम सागर किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर उनतालीस का आंसर बताना है। प्रेम सागर किसकी रचना है? मुंशी सदा शुक्लाल, लल्लू लाल जी या सदल मिश्र या राम प्रसाद निरंजनी। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस का आपका जो सही आंसर है, उनतालीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि लल्लू लाल जी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस है, चालीस का सही आंसर आपके लिए बताना है। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया। बहुत ही कम लोग यहाँ पर वीडियो को लाइक करते हैं, तो एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। तो फोर्ट विलियम कॉलेज है जो फोर्ट विलियम कॉलेज, इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी ये पूछा है। तो चालीस का आपका बी राइट आंसर है अठारह सौ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर आपका इकतालीस पूछा है, महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला था? दीपशिखा पर, यामा, नीरजा या श्रृंखला की कड़ियाँ। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस का सही आंसर बताना है। जो महादेवी वर्मा जी हैं इनकी कृति के लिए क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। कौन सी रचना के लिए मिला था, कौन सी कृति के लिए मिला था? तो आपका सही आंसर है यामा के लिए। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बयालीस पूछा है, रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? किसको? रामधारी सिंह दिनकर जी को। कुरुक्षेत्र, संस्कृति के चार अध्याय, उर्वशी या रश्मिरथी। तो बयालीस का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा बयालीस का, वह होगा आपका राइट आंसर विकल्प नंबर सी, यानी कि संस्कृति के चार अध्याय जो है यह कृति किसकी? रामधारी सिंह दिनकर जी की है और इस पर मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित होती हैं? तो जो आंचलिक रचनाएं होती हैं ये किससे संबंधित होती हैं? देश विशेष से, क्षेत्र विशेष से, जाति विशेष से या लोक विशेष से। तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर होगा, क्षेत्र विशेष से। आंचलिक, आंचलिक जो रचनाएं होती हैं यह क्षेत्र विशेष से संबंधित होती हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चवालीस पूछा है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हर बुंदेलों हर बोलों के मुँह से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। प्रयुक्त पंक्तियों की रचयिता कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी, सोहनलाल द्विवेदी, सुभद्रा कुमारी चौहान या राम नरेश त्रिपाठी। तो ये चार विकल्प हैं। बुंदेले हर बोलों के मुँह से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इन पंक्तियों में जो पंक्तियों के रचयिता हैं, चवालीस का आपका यहाँ पर सुभद्रा कुमारी चौहान आपका राइट आंसर होगा। सुभद्रा कुमारी चौहान विकल्प नंबर आपका चवालीस का बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है? प्राचीन भाषा नहीं है पूछा है आपसे, तो पंजाबी, अपभ्रंश, प्राकृत, संस्कृत। तो 45 का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? प्राचीन भाषा नहीं है तो नहीं में आपकी हो जाएगी पंजाबी। पंजाबी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, खड़ी बोली हिंदी का विकास किस भाषा में हुआ है? ब्रज में, दक्कनी हिंदी, अवधी या अपभ्रंश में। तो क्वेश्चन नंबर छियालीस का आपका जो सही आंसर है, छियालीस का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर अपभ्रंश राइट आंसर है, अपभ्रंश। ध्रुपद गायन का संबंध किस भाषा से है? ब्रज भाषा, राजस्थानी, अवधी या खड़ी बोली। तो क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का आपका जो सही आंसर है, ध्रुपद गायन का संबंध किस भाषा से है? तो सैंतालीस का आपका एक राइट आंसर है ब्रज भाषा। ब्रज भाषा आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस क्या पूछा है, निम्न में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? देखिए बोली पूछा है, बोली कौन सी जो है यूपी की नहीं है, यूपी की कौन सी बोली नहीं है ये आपके लिए बताना है। मेवाती, भोजपुरी, कन्नौजी या ब्रज। तो अड़तालीस का आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर नहीं में मेवाती आपका यहाँ पर सही है, ये बोली नहीं है यूपी की। कौन सी बोली बिहार की नहीं है? भोजपुरी, जयपुरी, मगही, मैथिली। तो क्वेश्चन नंबर उनचास का आंसर बताना है। बिहार की बोली नहीं है तो उनचास का विकल्प नंबर सी जयपुरी आपका सही आंसर है, जयपुरी आपका राइट आंसर है। देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी विशेषता है, तो देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी विशेषता क्या है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर पचास और पचास का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका डी, यानी कि सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि होना, एक ध्वनि के लिए, एक ध्वनि के लिए एक संकेत होना, तो ये जो है सबसे बड़ी विशेषता है देवनागरी लिपि की। क्वेश्चन नंबर आपका इक्यावन है, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो संविधान के अनुच्छेद में वर्णित है तो वह कौन सा अनुच्छेद है जिसमें यह वर्णित है? तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर एक अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस। निम्न में से किस धातु से भाषा बनी है? भाक, वाक, भास या बटु। तो आपका यहाँ पर बावन का सही आंसर होगा किस धातु से भाषा बनी है, तो आपका सही आंसर है बावन का विकल्प नंबर भास आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर बी। भारत की संपर्क भाषा कौन सी है? संस्कृत, हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू। संपर्क भाषा पूछा है तो वह कौन सी भाषा है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है तिरपन का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर तिरपन का सी यानी कि हिंदी राइट आंसर होगा। इनमें से कौन तार सप्तक के कवि नहीं है? देखिए ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, इसी प्रकार की तार सप्तक के कवि कौन नहीं है या हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आपसे नहीं पूछा है तो आपका चौवन का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि भवानी प्रसाद मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर पचपन है आपका पुष्पदंत, ठाकुर ज्योतिरीश्वर या रोडा कवि या दामोदर पंडित। तो उक्ति व्यक्ति प्रकरण के लेखक कौन है? तो आपका यहाँ पर पचपन का सही आंसर है ठाकुर ज्योतिरीश्वर, आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। तद्भव पत्रिका का प्रकाशन स्थल है भोपाल, लखनऊ, दिल्ली, इलाहाबाद। तो ये जो है तद्भव, तद्भव ये पत्रिका थी और इसका जो ए, मतलब प्रकाशन स्थल है वह कहाँ से प्रकाशित होती थी? तो छप्पन का राइट आंसर है लखनऊ से, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर संतावन है, नीचे दिए गए शब्दों में किसकी सही वर्तनी होगी? यहाँ पर सही वर्तनी आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर संतावन और संतावन का राइट आंसर है द्वारका। द्वारका आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक सही आंसर, इसकी जो है सही वर्तनी है। क्वेश्चन नंबर अंठावन, इनमें से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो इनमें से कौन सी होगी शुद्ध वर्तनी? अधीन, आधीन, अधीन या अधीन। तो इस प्रकार ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर अंठावन का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर अधीन। इस प्रकार जो है आपका सही ये वर्तनी होगी। अनाज का पर्यायवाची है चाहे, सलिल, सस्य रूपा। तो अनाज, अनाज का पर्यायवाची बताना है आपके लिए। अनाज का पर्यायवाची क्या है? तो आपका उनसठ का सही आंसर है कि अनाज का पर्यायवाची जो है वह है क्या है? सस्य आपका सही आंसर उनसठ का B right answer. Question number साठ है, निम्नलिखित शब्दों में अग्नि का पर्यायवाची है पीयूष, अंबर, पावक या मयंक। तो सभी के लिए पता है कि अग्नि का जो पर्यायवाची है साठ का आपका राइट आंसर होगा पावक। पावक आपका यहाँ पर सही आंसर है। ये क्या है? अग्नि का पर्यायवाची है। क्वेश्चन नंबर इकसठ, अव्ययीभाव समास का उदाहरण है कौन सा है? पल पल या अनंत अंत, अंत अनंत या अन्य जल या धर्माधर्म। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है कि अव्ययीभाव समास का जो उदाहरण है तो इकसठ का एक राइट आंसर है पल पल। अगला क्वेश्चन क्या है? तो निम्नलिखित में से जो है अव्यय, अव्यय है तो कौन सा है? वर्तमान, तथा, नया या सुंदर। तो क्वेश्चन नंबर बासठ का आपका जो सही आंसर क्या होगा? तो अब अव्यय है तो कौन सा है? तो आपका विकल्प नंबर सी तथा यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देख लेते हैं। तिरसठ में आपका यहाँ पर उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के चार भेद किए गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भेद गलत है? गलत भेद बताना है, तत्सम, यौगिक, तद्भव, विदेशी। तो क्वेश्चन नंबर आपका तिरसठ है और तिरसठ का सही आंसर है गलत जो है भेद गलत है तो तिरसठ का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि यौगिक नहीं था तो विकल्प नंबर सी गलत है। स्वरों के उच्चारण में लगने वाले समय को कहते हैं मात्रा, ह्रस्व, अनुस्वर या प्लुत। तो आपका यहाँ पर सही आंसर स्वरों के उच्चारण में लगने वाले समय को कहते हैं। चौसठ का एक राइट आंसर है मात्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? मात्रा आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, स्वर भी किसका भेद है? स्वर किसका भेद है? संधि, समास, वर्ण, लिंग। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पैंसठ पूछा गया है स्वर किसका भेद है, तो आपका पैंसठ का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर सी, यानी कि वर्ण आपका यहाँ पर सही आंसर होगा वर्ण। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छियासठ देख लेते हैं। चूरन किस प्रकार का शब्द है? ये जो चूरन है ये किस प्रकार का शब्द है? तत्सम, तद्भव, देशज या अर्ध तत्सम। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है चूरन जो है किस प्रकार का शब्द है, तो आपका छियासठ का बी राइट आंसर है, यानी कि अर्ध तत्सम। अर्ध तत्सम आपका सही आंसर है। वर्णिक छंदों में गण कितने प्रकार के होते हैं? चार, आठ, सात या दस। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, क्या है इसका राइट आंसर? सड़सठ का आपका सही आंसर होगा आठ, आठ प्रकार की होती है। क्वेश्चन नंबर आपका अड़सठ दिया गया है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर अड़सठ क्या दिया गया है? निम्नलिखित में सम मात्रिक छंद कौन सा है? सममात्रिक छंद बताना है, दोहा, चौपाई, सोरठा या सभी। तो कौन सा है सममात्रिक छंद का उदाहरण बताना है।
तो इसका जो उदाहरण है वह कौन सा है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर अड़सठ का विकल्प नंबर सी यानी कि चौपाई आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, दिए गए विकल्पों में से अनुप्रास अलंकार का उचित उदाहरण पहचानिए। अनुप्रास अलंकार का उचित उदाहरण बताना है। सारंग ले सारंग चली, सारंग ले सारंग चली, कठिन कानन कठिन भयंकर भारी, नवजीवन दो घनश्याम हमें अब जीवन में नहीं जीवन है। तो अब जीवन में नहीं जीवन है, ये इस प्रकार के आपके चार विकल्प हैं। उनहत्तर का सही आंसर होगा आपका कानन कठिन भयंकर भारी, ये जो है उचित उदाहरण यहाँ पर है अनुप्रास अलंकार का। इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार? चारुचंद की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, यमक, अनुप्रास, उपमा या श्लेष। तो क्वेश्चन नंबर सत्तर का सही आंसर चारुचंद की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, इसमें अलंकार बताना है तो सत्तर का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि अनुप्रास आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर देखिए, अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा किस विधा से संबंधित रचना है? उपन्यास, रेखा चित्र, सॉरी रे, हाँ रेखा चित्र है, कहानी है या यात्रा वृत्तांत है। तो क्वेश्चन नंबर इकहत्तर का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा जो है किस विधा से संबंधित रचना है, तो इकहत्तर का विकल्प नंबर सी यात्रा वृत्तांत सही आंसर है। निम्नलिखित में से किस भाषा को संविधान की अष्टम अनुसूची में सम्मिलित नहीं किया गया है? तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि संविधान की जो आठवीं अनुसूची है, अष्टम अनुसूची है, सूची है, इसमें सम्मिलित कौन सी भाषा नहीं है? डोंगरी, मैथिली, मणिपुरी या छत्तीसगढ़ी। बहत्तर का सही आंसर है आपका छत्तीसगढ़ी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर कि तिहत्तर पूछा है, संशयात्मा किस कवि की रचना है? अशोक वाजपेयी, ज्ञानेंद्रपति, कुंवर नारायण या उदय प्रकाश। तो क्वेश्चन नंबर तिहत्तर का जो राइट आंसर है कि क्या है, संशयात्मा किस कवि की रचना है, तो तिहत्तर का राइट आंसर आपका विकल्प नंबर यहाँ पर सी यानी कि ज्ञानेंद्रपति आपका सही आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पुल्लिंग शब्द है यहाँ पर कौन सा है, तो बताइए। चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है। वीडियो को लाइक अवश्य कर लें सभी लोग एक बार जल्दी से, और चौहत्तर का सही आंसर कमेंट में बताइए। पुल्लिंग शब्द कौन सा है, तो चौहत्तर का विकल्प नंबर सी यानी कि बोझा, बोझा आपका राइट आंसर। निम्नलिखित विकल्पों में से एक वचन शब्द कौन सा है? दर्शन, नदी, घरों, लताओं। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर आपका पचहत्तर है, पचहत्तर का सही आंसर देखिए दर्शन, ये तो आपका क्या है, नहीं है, घरों, घरों भी नहीं है, लताओं भी नहीं है, नदी आपका राइट आंसर होगा। पचहत्तर का बी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा गया है छिहत्तर कि अनेक अनेकार्थक शब्द कृष्ण के लिए निम्न में से गलत विकल्प का चयन करना है। तो यहाँ पर गलत विकल्प कौन सा है वह चयन कीजिए। काला, श्याम या कौन कौन्तेय या मधुसूदन। तो आपका यहाँ पर छिहत्तर का सही आंसर है विकल्प में बी आपका राइट आंसर है, कौंत ए आपका राइट आंसर है। भरत मुनि ने रस सूत्र का विवेचन अपनी किस ग्रंथ में किया है? तो कौन सा वह ग्रंथ है जिसमें इन्होंने भरत मुनि जी ने रस सूत्र का विवेचन किया है? तो सेवन आपका यहाँ पर क्वेश्चन है सतहत्तर और सतहत्तर का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर क्या है, बी राइट आंसर, नाट्य शास्त्र में इन्होंने रस सूत्र का विवेचन किया है। पराजय में उपसर्ग कौन सा है? फा, परा, पर, जय। उपसर्ग पूछा है आपसे तो पराजय में इतना सरल क्वेश्चन पूछा है 78 यानी कि 78 का सही आंसर होगा परा, परा आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्यासी पूछा है क्या है अधिमानता, अधिमानता में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? आ, अधि, अद, ता। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है उन्यासी का विकल्प नंबर सी यहाँ पर सही आंसर होगा अधि। अर्जन शब्द का विलोम क्या होगा? अर्जित, अमृत, व्ययन या अनर्थ। तो क्वेश्चन नंबर है अस्सी और अस्सी का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा अस्सी का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर व्ययन आपका सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन है सरयूर्मी में संधि कौन सी है? दीर्घ, व्यंजन, यण या स्वर। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर इक्यासी, इक्यासी का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर एक यानी कि दीर्घ आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह कौन सा है? ने, से, के लिए या को। तो कर्म कारक के लिए प्रयुक्त होने, प्रयुक्त होने वाला चिन्ह जो है तो बयासी का आपका को राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तिरासी क्या पूछा गया है, पुरुषवाचक सर्वनाम चुनिए, आप सुंदर आकर बैठिए, सॉरी यहाँ पर लिखा है आप अंदर आकर बैठिए, तो इसमें पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो आप है, आकर है, अंदर है या बैठिए। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है तिरासी का विकल्प नंबर एक, यानी कि इसमें जो सर्वनाम पुरुषवाचक सर्वनाम चुनना है तो आप आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक राइट आंसर है तिरासी का, तिरासी का एक विकल्प नंबर ए। क्रिया चुनिए, मेरी बहन सविता हिंदी भाषा सीखती है, तो यहाँ पर आपके लिए क्रिया चुनना है, कौन सी क्रिया होगी, हिंदी सीखती है, बहन या भाषा। तो आपका सही आंसर है चौरासी का विकल्प नंबर सी यानी कि सीखती है, ये जो है क्रिया आपके लिए चयन करना है तो क्रिया में सीखती राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पचासी, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? अचरज, अंगरक्षक, अंधकार या आशा। तो आपका पचासी का सही आंसर है अचरज आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका छियासी, आपका घर जिस घर में है, आपका घर जिस शहर में है उस शहर का नाम संज्ञा का कौन सा भेद सूचित करता है, ये आपके लिए बताना है। यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर जूम कर लेते हैं। देखिए आपका घर जिस शहर में है उस शहर का नाम संज्ञा का कौन सा भेद सूचित करता है, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, जातिवाचक या भाववाचक। तो छियासी का सही आंसर जाति व्यक्तिवाचक आपका सही आंसर होगा, व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक सही आंसर है। रातों रात शब्द में समास कौन सा है? तत्पुरुष, द्वंद्व, अवयवी, कर्मधारय। तो आपका यहाँ पर रातों रात में समास बताना है, तो इसमें जो रातों रातों में रात रातों रात में शब्द में समास जो है वह कौन सा है? तो आपका सी राइट आंसर है अव्ययीभाव समास। क्वेश्चन नंबर अठासी है, रत्नाकर का संधि विच्छेद होगा। रत्नाकर का संधि विच्छेद क्या होगा? अठासी का राइट आंसर बताना है तो आपका सही आंसर होगा रत्न धन आकर आपका सही आंसर यहाँ पर है। आहट, आवट, आस आदि किस प्रकार के जो है तद्धित प्रत्यय हैं, किस प्रकार के तद्धित प्रत्यय हैं ये आपके लिए बताने हैं। तो क्वेश्चन नंबर नवासी का सही आंसर है ये जो है किस प्रकार के तद्धित प्रत्यय हैं, भाववाचक आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर नब्बे पूछा निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य कर्मवाच्य का उदाहरण है? कर्मवाच्य का उदाहरण कौन सा है? शीला से पढ़ा भी नहीं जाता, शीला से हंसा भी नहीं जाता, शीला से चला भी नहीं जाता, शीला से हिला भी नहीं जा सकता, नहीं जाता। तो इसमें से आपके लिए कर्मवाच्य का उदाहरण बताना है तो आपका सही आंसर है नब्बे का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक, यानी कि शीला से पढ़ा भी नहीं जाता, तो विकल्प नंबर एक राइट आंसर। अनुमान का विशेषण होगा, अनुमान का विशेषण क्या होगा? तो इक्यानवे का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर, अनुमान का विशेषण पूछा है तो अनुमानित आपका सही आंसर है विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है भूतकाल में बदलिए, माँ सोती है, तो भूतकाल में बदलना है तो माँ सोती है तो इन इसका जो भूतकाल में होगा, भूतकाल में आपके लिए बदलना है यह वाक्य को, तो आपका यहाँ पर बानवे का बी राइट आंसर, माँ सोती थी भूतकाल में आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्या है, ऐसन बात काबर करथाओ का अर्थ क्या है? ऐसन बात काबर करथाओ का अर्थ यहाँ पर आपके लिए बताना है तो क्वेश्चन नंबर तिरानवे का आपका बी राइट आंसर होगा, तिरानवे का बी, यानी कि ऐसी बात क्यों करती हो, इसका जो है अर्थ होगा। निम्नलिखित अनिकाती शब्द का दूसरा अर्थ है यहाँ पर बताना है तो अजन्मा, अजन्मा का आजीवन, आजन्म, ईश्वर या निर्भीक। तो आपका चौरानवे का जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर बी, यानी कि चौरानवे का ईश्वर आपका यहाँ पर सही आंसर है। संरचना के आधार पर दिए गए वाक्य के वर्गीकरण में इनमें से कौन सा प्रकार नहीं है? सरल वाक्य, आज्ञार्थक वाक्य, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य। तो वर्गीकरण में इनमें से कौन सा प्रकार नहीं है वाक्य के, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है पंचानवे का विकल्प नंबर सी, ज्ञानार्थक वाक्य, अज्ञानार्थक वाक्य आपका सही आंसर है। अब आपके लिए यहाँ पर एक गद्यांश दिया है, ये गद्यांश दिया है तो इसको जो है पढ़कर इसको क्या है यहाँ पर उत्तर आपके लिए बताने होते हैं। तो यहाँ पर दो मिनट में पढ़ लेते हैं और देख लेते हैं। देखिए गद्यांश के आधार पर जो है प्रश्न छियानवे से सौ तक के उत्तर दीजिए, गद्यांश से यहीं से इसी से पूछे जाते हैं। दूसरों को स्नेह देना और उसका सम्मान करना सामाजिक सामाजिक सफलता का एकमात्र मंत्र है। जीवन में सुख, शांति और उन्नति चाहने वाले प्रत्येक महत्वाकांक्षी को सबसे पहले यही सीख धारण करनी चाहिए। युधिष्ठिर कि राजसूय यज्ञ में कृष्ण ने लोगों की स्वागत की ज़िम्मेदारी ली और बदले में भी उस यज्ञ के सर्वाधिक पूज्य व्यक्ति मानी गई। और ईसा मसीह, गौतम गौतम बुद्ध और महावीर महात्मा गांधी जैसे महापुरुषों में जो है रंच मात्र भी अभिमान अभिमान नहीं था, ना था। उन्होंने सदैव दूसरों को महत्व दिया और वे स्वयं ही महान बन गई थी। और मान सम्मान का मूल्य चुकाना असंभव है। अतः विद्यार्थी जीवन का भी प्रथम पाठ यही है कि वह गुरु के प्रति सच्चे सम्मान का भाव अपने हृदय में पैदा करे, अन्यथा उसकी विद्या कैसी रहेगी, निष्फल रहेगी। तो अब आपके लिए यहाँ पर उपयुक्त गद्यांश के द्वारा क्या संदेश दिया गया है? सुख शांति यहाँ पर आपका जो है सदा सुख शांति रखें, सदा कर्म पर अडिग रहें, सदा आदरणीय बने या सदा दूसरों को स्नेह एवं सम्मान दें। तो आपका 96 छियानवे का सही आंसर है सदा दूसरों को स्नेह और सम्मान दें, इसका जो है संदेश दिया गया है इस गद्यांश में। दिए गए विकल्पों में से स्वागत का संधि विच्छेद यहाँ पर करना है। तो स्वागत का बहुत ही सरल क्वेश्चन है, स्वागत का सुधन आगत, ये जो है आपका राइट आंसर होगा। यहाँ पर रंच मात्र भी अभियान न था का तात्पर्य कौन सा विकल्प दर्शाता है? अधिक अभिमान न था, जरा सा भी अभिमान न था, अभिमान न था या कम अभिमान न था, बहुत अभिमान न था। तो आपका यहाँ पर जो रंच मात्र भी अभिमान अभिमान न था, इसका तात्पर्य यहाँ पर है विकल्पों में से कि जरा सा भी अभिमान न था। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, विद्यार्थी की विद्या कब निष्फल हो जाती है? गुरु का सम्मान करने से, गुरु का अनादर करने से, पुस्तकें पढ़ने से, पुस्तकें ना पढ़ने से। देखिए विद्यार्थी की विद्या जो है कब निष्फल हो जाती है, तो निन्यानवे का बी राइट आंसर होगा। जब आप गुरु का अनादर करेंगे तो आपकी विद्या जो है कैसी हो जाएगी, निष्फल हो जाएगी। तो अक्ल पर पत्थर पड़ना मुहावरे का अर्थ बताना है। मूर्ख बन जाना, बुद्धि भ्रष्ट होना, अपमानजनक बात करना या बेफिक्र होना। तो सौ का राइट आंसर है आपका बुद्धि नष्ट हो जाना, अक्ल पर पत्थर पड़ना यानी कि बुद्धि नष्ट हो जाना। तो इस प्रकार आपने यहाँ पर देख लिए हैं प्रैक्टिस टेस्ट सेट में अपने सौ क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। अगला क्वेश्चन, अगला प्रैक्टिस टेस्ट बहुत ही हम जल्द लाएंगे। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप अगला प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं और ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जो जानकारी है, नोटिफिकेशन है, वह आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें ना भूलें। तो अगले वीडियो में फिर मिलेंगे नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए जय हिंद।